राजस्थान के 21 वर्ष ये मयंग प्रताप सेंग देश का सबसे युवा न्याइधीश बनने के लिए तयार हैं उन्होंने राजस्थान न्याइक सेवा भरती परिक्षा 2018 में टॉप किया है इस उपलब्दी के साथ ही उन्होंने 23 साल की उमर में सबसे युवा जज होने का पूर रिकॉर्ड तोड़ दिया है गौर तलब है कि इस साल ही RJS में आर्थिक न्यूत्तम उमर को 23 से घटा कर 21 किया गया था मयंग जैपुर में रहते हैं उनके माता पिता सरकारी स्कूल में शिक्षक हैं और बड़ी बहन इंजिनियर है उन्हें ये सफलता अपने पहले ही प्रयास में मिल गई है मयंग ने इस साल राजिस्थान विश्व विध्याले से 5 वर्ष की LLB डिगरी हासिल की है पढ़ाई के दौरान ही उन्होंने नया एक सेवा को लक्षे बना लिया था लेकिन वो सोच रहे थे कि परिक्षा में बैठने के लिए नियुत्तम उम्र 23 साल पूरी होने तक वे कोचिंग से तयारी करेंगे जब वे कोर्स के अंतिम वर्ष में आये तो RJS के लिए उम्र को नया नियम लागू कर दिया गया और मयंक ने इस एक अफसर को पूरी तरह से हासिल किया उन्होंने अपनी सनातक की अंतिम परिक्षा के मात्र दो महीने बाद ही RJS का पेपर दे कर परिक्षा पास कर ली 9 नवंबर को उनका साक्षत कार हुआ जिसमें सबरी माला से जुड़े प्रशन पूछे गए मायंक कहते हैं कि वह अपनी सफलता के प्रती आश्वस थे लेकिन ये उन्होंने सपने में भी नहीं सोचा था कि वह पहली रैंक लाका रिकॉर्ड कायम कर देंगे उन्होंने कहा कि वह इमानदारी से न्याएक सेवा देंगे